कि नमस्कार दोस्तों मैं हूँ जग्दी स्वागेला और स्वागत करता हूँ मेरी चैनल में कच्छ दर्शन में दोस्तों मैं आज कच्की कोई प्लेसिस के बारे में नहीं लेकिन कच्की एक फ्रूट के बारे में बताने वाला हूँ और वो फ्रूट एक्चुली कच्की पैदास नहीं है लेकिन यहां के किसान ने इसमें पहली बार एक्सप्रिमेंट किया है और वो एक्सप्रिमेंट जो किसान यहां के किसान ने पहली बार एक्सपरिमेंट किया है और इसका बहुत बड़ा बगीचा यहां पर और काफी यूस्पूल और आयरुवेदिक यह फ्रूट और सहथ के लिए भी बहुत अच्छा इसका जूस भी बनता है तो चलिए मैं आपको इस वीडियो के अंदर यह पूरा बगीचा यह फ्रूट के बारे में मैं डीटेल जानकारी और यह फ्रूट का बगीचा कहां पर है वो भी मैं आपको डीटेल जानकारी दूंगा तो चलिए दोस्तों यह वीडियो आप अंतक देखे और अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया ह तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए चले फिर दोस्तों मैं आपको बताता हूं इसके बारे में विश्तरुत जानकारी दोस्तों देख सकते आप मेरे पीछे में जा रहा हूं अंदर आपको दिखा रहा हूं यह फूरूट्स यह देखिए आप वीडियो में आप इसके बड़िया क्वालिटी का और इसके जो यह फर्स्ट टाइम कच में प्रयोग किया गया है और इसका बड़ा एक बगीचा यहां पर भूज लगपत हाईवे पर देशल पर और मांजराई के बीच में देख सकते हैं और आप आपने सुना होगा वो दादा दादी का जो वारी है उसके एकदम नजदीक में यह बगीचा आया है काफी खूपसूरत आप देख सकते हैं यह बगीचा आपको अगर पता हो तो यह ग्रेप जैसे उग गया जाते उसी की तरह ही गया गया है उसकी पैटन है उसी तरह ही उगया गया है यह देखिए मैं आपको दिखा यह पीछे खुब सूरत और देखने लाइक और यह फायदे मंद फूर्ट से आपको ऐसा लग रहा होगा कि यह बेर का फूर्ट से नहीं यह एक्चुली पेसंद फूर्ट है कि यह विटमिन सी और यह से भरपूर मैंने टेस्ट भी किया इस फूर्ट के जूस का काफी टेस्ट काफी अच्छा टेस्ट और फायदें बन तो आप देख सकते हैं मेरे पीछे यह पूरा बगीचा और यहां पर इसका बागान देखिए दोस्तों बड़िया क्वालिटी का चलिए मैं और दिखा रहा हूं अंदर चलिए तो फिर मैं और कच के बारे में ज़्यादा विश्टरुच जानकारी आगे में वीडियो में बताऊंगा आपको और अच्छी जगव के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा यह देखिए यह आप देख सकते हैं काफी सुन्दर बगीचा यहां से काफी लोग रास्ते पर यह भूज लगपत हाईवे पर ओन दवे में यह बगीचा है यहां पर आप देखिए मैं दिखा रहा हूं यह यह फ्रूट्स देखिए यह आप देख सकते हैं पेश्टन फ्रूट्स दोस्तों एसके अंदर यह है यह फ्रूट के अंदर का भाग इससे जूस भी बन सकता लाए काफी टेस्ट पूल एक चमच्ट अगर चिन्नी और एक चमच इसके जूस एक ग्लास में पानी मिला कर अगर हम पीते हैं तो काफी टेस्टी और फायदे मन और विटामीन सी से भर पूर चले तो फिर अगर आप परचेस करना चाहते हैं और यहां तक पाउसना चाहते हैं तो इस वीडियो के अंदर में कॉंटेक नंबर भी डाल रहा हूं इस फायम का इडर्स भी डाल रहा हूं आप कॉंटेक्ट कर सकते काफी यूश्पूल और टेस ती